गुड मॉर्णिंग चिल्रेंग, वलकम टो हिंदी क्लास। टुड़ेग, विल्र लेर्ण इ मात्रा शब्द। बच्चों आजम पढ़नें इ मात्रा वाले शब्द। आपने मात्राइं सिखा है। उसमें यह कौन सी मात्रा है। इ की मात्रा, छोटी, इ की मात्रा, तो इसका साउंड आपको कैसे करना है, इ, ठीक है, तो पढ़िये, तो सबसे पहले पढ़ते हैं, यह मात्रा, शब्द का पहला चित्र, तो यह चित्र कौन सा है, यह है, गिलाज, इंग्लिश में हम कहते हैं, ग्लाज, हिंदी में, ग, गा में छोटी की मात्रा, गी, ला में आ की मात्रा, ला, स, गिलाज, यह है क्या, रेम, यह बारिश हो रही है, इसको हिंदी में कहते हैं, बा में आ की मात्रा, बा, रा में छोटी की मात्रा, री, श, बारिश, नेक्स्ट पिक्चर, यह क्या है, देखो यहाँ पर, एरो दिखा रहा है, इसको हिंदी में बोलते हैं, सामे छोटी की मात्रा सी, सामे छोटी की मात्रा सी, र, सिर, आप आते हैं यहाँ पर, यह एक म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट है, it is a musical instrument, what we call this, सितार, सामे ए की मात्रा सी, तामे आ की मात्रा ता, र, सितार, यहाँ देखो यह है, book, किताब, का में ए की मात्रा की, ता में आ की मात्रा ता, ब, किताब, और यह क्या है, यह कौन सा पिक्चर है, केमलियान, जो कलर चेंज करता रहता है न, केमलियान, इसको कहते हैं, गिर, गिट, गा में छोटी की मात्रा की, र, गा में छोटी की मात्रा की, त, गिर, गिट, और भी हैं बच्चों, देखों, यह एक वील है, इसको हिंदी में कहते हैं, प, हा में छोटी की मात्रा ही, या में आ की मात्रा या, पहिया, अब इस पिक्चर को देखों, यह क्या है, यह है, पिलो, है न, इसको कहते हैं, त, का में छोटी की मात्रा की, या में आ की मात्रा या, तक की या, अब यहां देखो, यह क्या है, बनाना पिल, है न, बनाना पिल, तो पिल को कहते हैं, चा में छोटी की मात्रा ची, ल, का में आ की मात्रा का, छिल का, अब यह देखों, यह है, बास्केट, है न, इसको कहते हैं, ड, ला में छोटी की मात्रा ली, या में आ की मात्रा या, डलिया, तो इसे कहा जाता है, डलिया, और यह है, छिल का, तकिया, पहिया, तो यह यह बात्रा शकते हैं, तो चलो, कुछ और यह मात्रा वर्ड्स सीखते हैं, Let's learn some more, यह मात्रा वर्ड्स, First, बा में आ की मात्रा बा, रा में यह की मात्रा री, श, बारिश, र, वा में छोटी की मात्रा वी, रवी, Children, you also read along with me. जाल, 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 जा द, ना में E की मात्रा नी, या में A की मात्रा या, ध, नी, या, ध, नी, या खा में E की मात्रा थी, ल, खिल, दा में E की मात्रा थी, ल, दिल, मा में E की मात्रा मी, ल, मिल, ता में E की मात्रा थी, ल, तिल तामे ए की मात्रा टी क ट टिकट नामे ए की मात्रा टी क ट निकट हामे ए की मात्रा ही र न हिरन कामे एकी मात्रा की र न किरन So, here are your एकी मात्रा वर्च चिल्रें, you have to practice 3-4 times these words. Now your homework. Homework, read and write the given words. So, the words which are given here, एकी मात्रा के और नई शब्द. So, what you have to do? You have to first read all these words and then write one time in your notebooks. तो बच्चों, इन सब्दों को आपको पढ़ना है और एक बार अपनी कॉप्यों में लिखना है. तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही अगली कॉप्षा में हम फिर मिलेंगे धन्द.